हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि iPhone या तो फिर iPad वगैरह में जो DFU recovery mode होता है वो क्या होता है और उसके बारे में मैं आपको कुछ बेसिक जानकारी देने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। आप देख रहे हैं Techie Prashant, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली ये DFU mode क्या होता है। तो DFU उसका फुल फॉर्म है डिवाइस फर्मवेयर अपडेट। तो जनरली क्या होता है कि आपके iPhone में कभी कभी कुछ प्रॉब्लम होता है, आपको लगता है कि बार बार बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, हैंग हो जाता है, ऐसा कुछ हो जाता है। तो आप जनरली iPhone के सेटिंग्स में से जाके वहाँ पे आप reset to default factory setting यानी फैक्ट्री सेटिंग जो है उसे करते हैं। तो कभी कभी वो सेटिंग के थ्रू भी वो प्रॉब्लम नहीं होता, यानी फैक्ट्री रीसेट करने से भी कुछ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं। और आपको पता नहीं है कि एग्जैक्टली इसमें प्रॉब्लम क्या है। मैंने सॉफ्टवेयर यानी iOS 10 में से 11 अपडेट किया और मेरा फ़ोन स्लो हो गया, यानी आपको कुछ एग्जैक्टली रीज़न पता नहीं चलता कि इसका मेन रीज़न क्या है। डायग्नोसिस करते हैं तो सारे सेंसर वगैरह तो ओके आते हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम क्यों है, फ़ोन में कोई डेटा नहीं है फिर भी फ़ोन स्लो चल रहा है, कोई एग्जैक्ट रीज़न आप पता नहीं कर सकते। और कुछ सिचुएशन में आपको पता भी नहीं चलता कि इसकी बिहेवियर क्या है फ़ोन की। तो वो सिचुएशन में आपको अपना iPhone आपको नहीं करना है। जनरली ये जो स्टेप करते हैं वो एप्पल के ऑथराइज सर्विस सेंटर वाले ही करते हैं, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली ये DFU mode जो है वो प्योर टेक्निकल स्टेप्स है। अगर इसमें कुछ भी गलती हो जाए तो आपका जो डिवाइस है वो अनयूजेबल हो जाएगा। क्यों, मैं वो रीज़न भी आपको बताने जा रहा हूँ। तो जनरली होता क्या है कि जब भी आप DFU mode के अंदर उसे रीसेट करते हैं तो जनरली क्या होता है, वो डिवाइस फर्मवेयर अपडेट लेवल पे वो अपडेट होता है, सॉफ्टवेयर लेवल का वो रीसेट अपडेट नहीं होता है। तो उसमें क्या होता है कि जब भी वो अपडेट हो जाने के बाद फ़ोन जब वो अपडेट टाइम पे रिस्टार्ट होता है, उस टाइम पे अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई भी सेंसर वगैरह या तो फिर वाटर रिलेटेड कोई डैमेज वगैरह का उसमें प्रॉब्लम है तो DFU mode होने के बाद आपका फ़ोन स्टार्ट नहीं होगा, वो परमानेंटली जो है वो नॉन यूजेबल हो जाएगा और बाद में आपको सर्विस सेंटर पे जाके वो हार्डवेयर प्रॉब्लम इश्यू है वगैरह सॉल्व करवाना पड़ेगा। तो कभी कभी ये भी मैंने देखा है कि कुछ क्लाइंट्स वगैरह जो होते हैं उसके वो खुद कोशिश करते हैं, क्योंकि नेट पे बहुत सारे वीडियो मिल जाते हैं कि एग्जैक्टली ये DFU mode वगैरह कैसे वो करता है, रीसेट कैसे करना है। जनरली आपको iTunes वगैरह की ज़रूरत होती है। आज मैं इस वीडियो में आपको DFU mode में रीसेट कैसे करना है वो नहीं बताऊंगा, क्योंकि उसके लिए अभी मेरे पास एक स्पेयर में iPhone डिवाइस होना चाहिए। ऐसा स्पेयर में डिवाइस नहीं है क्योंकि जो डिवाइस है वो वर्किंग में है। तो आज मैं आपको सिर्फ जानकारी देने जा रहा हूँ कि कहीं से भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिले कि DFU mode में ऐसे फ़ोन को रीसेट वगैरह करना है तो आप बिना सोचे समझे उसे मत कीजिए, क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि आपके फ़ोन के अंदर जनरली कुछ सेंसर वगैरह का प्रॉब्लम होता है, लेकिन वो जो प्रॉब्लम होता है वो आपको पता नहीं होता और आप नॉर्मली फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने डायग्नोसिस नहीं किया और आपको पता नहीं ये सेंसर का प्रॉब्लम है और DFU mode के थ्रू उसे रीसेट कर दिया, तो जनरली क्या होगा कि हो सकता है कि DFU mode के थ्रू आप उसे रीसेट करते हैं तो आपका फ़ोन फिर से स्टार्ट ही नहीं हो और आपको एप्पल के सर्विस सेंटर पे जाने की ज़रूरत पड़े और हार्डवेयर प्रॉब्लम सॉल्व करने की ज़रूरत पड़े। तो अगर आपके डिवाइस में कुछ हार्डवेयर का प्रॉब्लम है, यानी आप श्योर नहीं है कि सेंसर या तो फिर हार्डवेयर के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, तो आप उसे DFU mode के थ्रू रीसेट मत कीजिए, क्योंकि ये थोड़ा रिस्की है, फर्मवेयर लेवल का ये अपडेट्स होता है। तो अगर आपने कुछ भी थोड़ी बहुत गलती कर दी रीसेट होने के टाइम पे, तो हो सकता है कि आपका फ़ोन जो है वो प्रॉपरली स्टार्ट भी नहीं हो और आपको बाद में सर्विस सेंटर पे जाने की ज़रूरत पड़े। तो आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, ये सिर्फ इन्फॉर्मेशन वीडियो मैंने इसीलिए ही बनाया है कि कहीं से भी अगर आपको DFU mode में रीसेट करने की इन्फॉर्मेशन मिले तो आप प्रॉपरली पहले उसे बार बार उसे स्टडी कर दीजिए, क्योंकि iPhone 6s के पहले के जो मॉडल से जिसमें हैप्टिक टच वगैरह नहीं थे उसमें अलग मेथड है, बाद में 7, 8 में अलग मेथड है और बाद में 10 के अंदर भी अलग मेथड है कि कैसे उसे DFU mode पे लाना है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आपका जो फ़ोन है प्रॉपरली DFU mode में आए, उसके लिए आपको एप्पल का ओरिजिनल केबल लेके आपके कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना होता है, आईट्यून्स डालना पड़ता है और आईट्यून्स के थ्रू वो डिटेक्ट होता है कि ये प्योर DFU mode में आ गया है। और बाद में आपको इंटरनेट के कनेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उसके लिए जो सॉफ्टवेयर वगैरह होता है आपके iPhone के मॉडल के हिसाब से, वो पूरा जो सॉफ्टवेयर होता है वो नेट के थ्रू डाउनलोड होता है और बाद में वो पूरा रिकवर की प्रोसेस होती है। और इन बिटवीन अगर कुछ भी इसमें स्टेप्स में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाए तो जो पूरा जो फ़ोन है, जैसे मैंने बताया कि इन बिटवीन अनयूजेबल स्टेज में आ जाएगा और फिर से वो प्रोसेस शुरू करनी होगी। कहीं कई बार को सेंसर की वजह से अगर वो रीसेट नहीं हो पा रहा है तो फ़ोन सर्विस सेंटर पे ही ले जाना पड़ेगा। पहले तो वो हार्डवेयर का जो इश्यू है वो सॉल्व करना पड़ेगा, बाद में ही वो फिर से DFU reset mode में वो कर सकते हैं। तो ये आप थोड़ा केयरफुल रहिए अगर आप ये चीज़ अपने आप करने जा रहे हैं। अगर आपका फ़ोन गारंटी वारंटी में है तो आप एप्पल के सर्विस सेंटर पे जाके वहाँ से भी वो रीसेट करवा सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा आपको सजेशन देंगे कि ये फ़ोन को रियली में DFU mode के अंदर रीसेट करने की ज़रूरत ही नहीं है कि नहीं, क्योंकि कुछ सिचुएशन में अगर फैक्ट्री रीसेट यानी सॉफ्टवेयर रिलेटेड जो रीसेट होता है हम नॉर्मली जो करते हैं उससे अगर कुछ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते और सारे हार्डवेयर सेंसर वगैरह अप टू डेट बताते हैं तो DFU mode के थ्रू ही रीसेट करना एक ऑप्शन रह जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे अननोन प्रॉब्लम्स होते हैं जो हमें पता नहीं चलता है कि रीज़न क्या है, वो सारे प्रॉब्लम उसमें सॉल्व हो जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये आप वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये DFU mode का यूज़ आप बहुत केयरफुली करेंगे। अगर मेरे पास कोई स्पेयर में डिवाइस आया तो मैं आपको बताऊंगा प्रैक्टिकली करके कि कैसे एग्जैक्टली DFU mode के अंदर आप अपने फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का बटन है उसे भी टैप कर दीजिए, तो जब भी मैं चैनल पे नया वीडियो अपलोड करूंगा तुरंत आपके डिवाइस में पुश नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप मेरा नया वीडियो देख पाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।